હાથ બદલાવો. ઊંચી કરો થોડી ઊંચી. હાલો. આગળ જાઓ આગળ. હાલો. એક મિનિટ. હાલો એક સરખું. હાલો.
जी नमस्कार दोस्तों, एक शानदार और धमाकेदार वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जी दोस्तों, एक बार फिर से आ गया था मैं अलंग सेकंड हैंड मार्केट में, क्योंकि हमारे एक जो सब्सक्राइबर थे पंजाब अमृतसर से, वो आए थे दस दिन पहले और यहाँ से बहुत सारा क्रॉकरी, कोल्ड रूम और बहुत सारी किचन के इक्विपमेंट यहाँ से वो रख के चले गए थे अपने घर अमृतसर। तो वही चीज़ मुझे आज दस दिन के बाद लोड करनी है और उसे अमृतसर मुझे भेजना है, इसीलिए मैं फिर से आ गया था अलंग सेकेंड हैंड मार्केट में। और मैं अभी आप देख सकते हो मैं उसी प्रोसेस में लगा हूँ और step by step kitchen, crockery और ये कोल्ड रूम की सभी आइटम मैं बत्तीस फुट गाड़ी में लोड करवा रहा हूँ। जी तो वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। जी नमस्कार दोस्तों, तो फाइनली अपना गाड़ी आ चुका है बत्तीस फीट का, जो हमारे एक सब्सक्राइबर जो कि पंजाब अमृतसर से थे, जो कि आए थे दस या पंद्रह दिन से पहले, वो टोटली माल यहाँ से रखे गए हैं, जैसे कि किचन, कोल्ड रूम, क्रॉकरी और किचन दूसरे जो छोटे मोटे बर्तन हो, बहुत सारे इक्विपमेंट यहाँ से अलग अलग जगह से उन्होंने परचेस किया हुआ। और उसने मेरे पे भरोसा किया और बोला कि मुकेश भाई आप यहाँ से चार पीस पाँच दिन के बाद गाड़ी लोड करके भेज देने का। तो फाइनली आज सबका पेमेंट हो चुका है और हमने फाइनली यहाँ पे शिवम ट्रेडर्स पे, शिवम कोल्ड रूम पे यहाँ पे हमने ये बत्तीस फुट गाड़ी लगा दी है और यहाँ से हमारा स्टार्टिंग होगा भरने का स्टेप बाय स्टेप। अभी हमारा पांच कोल्ड रूम भरा जाएगा पूरा, यहाँ से एक कोल्ड रूम भरना है, उसके बाद उनके दूसरे प्लॉट से हमें दो या तीन और कोल्ड रूम है और भरने के बाद हमें बजरंग से किचन लेना है। स्टेप बाय स्टेप पूरे वीडियो में बने रहेगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों हमने लोडिंग स्टार्ट कर दिया है। फर्स्ट हमने लगाया है शिवम कोल्ड रूम पे, जहां से हमारे सब्सक्राइबर ने रखे थे पांच कोल्ड रूम और ये इनके अलग अलग प्लॉट पे पड़े हैं। तो फर्स्ट हम शिवम कोल्ड रूम से 20 बाय 20 का जो कोल्ड रूम है उसे लोड करवा रहे हैं लेबर के थ्रू, और इसके बाद इनका जो तीन और कोल्ड रूम है वो इनके दूसरे प्लॉट पे पड़े हैं। तो चलिए ये लोडिंग के बाद हम उनके दूसरे प्लॉट पे गाड़ी लगाते हैं। अभी हमने दूसरे प्लॉट पे हम आ चुके हैं, दूसरे प्लॉट पे हमारी गाड़ी अभी अंदर आ रही है। यहाँ से हमें तीन कोल्ड रूम छोटे मोटे लोड करने हैं। चलिए तो ये भी लोडिंग हम स्टार्ट करते हैं। जी दोस्तों देखिए ये दूसरे प्लॉट पे हमने जो हमारे तीस तीन कोल्ड रूम अलग अलग थे वो हमने यहाँ से स्टार्टिंग कर दिया है भरने के लिए। इसके बाद इनका तीसरा प्लॉट है जहाँ पे भी एक और अलग से कोल्ड रूम हमारे पार्टी ने पसंद किया था। चलिए हम उनके तीसरे प्लॉट पे जाते हैं। देखिए तीसरे प्लॉट पे आ चुके हैं, लेकिन एक छोटा सा कोल्ड रूम था इसलिए हमने रोड के किनारे ही पूरा गाड़ी रखा है। चलिए दोस्तों तो इनका तीसरा कोल्ड रूम लोड करने के बाद हम जाएंगे बजरंग फर्नीचर में, जहां से हमारे सब्सक्राइबर ने आठ लाख रुपये का यानी अप्रोक्स आठ लाख रुपये तक का किचन उन्होंने रखा था। तो वहां से हम इसके बाद लास्ट हमारा किचन है वो हम वहां से लोडिंग स्टार्ट करेंगे।
तो दोस्तों फाइनली हमने बजरंग फर्नीचर में अपनी बत्तीस फुट की गाड़ी लगा दी है। अगर पूरी मार्केट में सबसे ज़्यादा जिस प्लॉट पे माल लिया तो वो है बजरंग फर्नीचर। यहाँ से हमारी पार्टी ने आठ, साढ़े आठ लाख रुपये का यहाँ से माल परचेस किया था, जो मैं मजदूर के द्वारा लोड करवा रहा हूँ। यहाँ से बात करें तो यहाँ पे उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट आइटमें रखी थी, जैसे कि स्टील के टेबल, स्टील के घोड़े, फिर डीप फ्रीज, ऐसी अलग अलग बेकरी रिलेटेड बहुत से आइटम इन्होंने यहाँ से परचेस किया था, जो मैं मजदूर के द्वारा यहाँ से लोड करवा रहा हूँ, आप देख सकते हो। और हमारे सब्सक्राइबर ने सबसे ज़्यादा माल लिया था दूसरा भगवती ट्रेडर्स से, जहाँ से उन्होंने रखी थी बहुत सारी क्रॉकरी, जो कि मैंने थ्री व्हील टेंपो से वहाँ से मंगा के यहाँ पे लोड करवा रहा हूँ। देखिए वहाँ से मैंने ये थ्री व्हील टेंपो से पूरा क्रॉकरी मंगा दिया हूँ। स्टेप बाय स्टेप में क्रॉकरी गाड़ी में लोड करवाने के बाद हमारे सब्सक्राइबर ने लास्ट रखा था अक्षर सेकंड सेल से तिजोरी, जो मैं इसके बाद लास्ट तिजोरी लोडिंग करवाने वाला हूँ। तो दोस्तों अभी फाइनली हम पहुँच चुके अक्षर सेकंड सेल में। यहाँ पे एक तिजोरी था जो कि चार सौ साढ़े चार सौ के जी का था, हम इसको लोड करवाने वाले थे, बट एक छोटा सा प्रॉब्लम हुआ क्योंकि ये बहुत ही वज़न में बहुत ही ज़्यादा था, तो क्रेन के सिवा ये लोडिंग अशक्य था। बट हमने क्रेन वाले को फ़ोन किया तो उन्होंने हमें बताया कि एक से डेढ़ घंटा लगेगा, बट हमें बहुत ही देरी होने वाला था। तो हमारे सभी हमारे जो मजदूर लोग था उन्होंने बहुत कोशिश करके, यानी कि आठ से नौ लोगों ने कोशिश करके पूरा सा चार सौ के जी का जो अपना तिजोरी था उसको उन्होंने बत्तीस फुट गाड़ी में अपने रिस्क पे बहुत ही ज़बरदस्ती तरीके से लोड करवा दिया। आप देख सकते हो वीडियोज़ में कि अभी जो लोडिंग चल रहा है वो 400 केजी का तिजोरी है, उसका लोडिंग चल रहा है। तो हमने बिना क्रेन के ये लोडिंग कंपलसरी सक्सेसफुली हमने बत्तीस फुट गाड़ी में लास्ट हमारा जो तिजोरी था 400 केजी का, वो हमारे मजदूर लोगों ने कम्प्लीटली बहुत ही बेस्ट तरीके से लोडिंग कर दिया। यहाँ पे हमारी टू पूरी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ से फिर मैं रवाना करने वाला हूँ अमृतसर के लिए अपना गाड़ी फुली लोड होने के बाद पूरी कम्प्लीटली गाड़ी पैक करके ताला वाला लग के ये अमृतसर के लिए आज रात को रवाना हो जाएगी।
जी नमस्कार दोस्तों, तो फाइनली हमारा गाड़ी लोड हो चुका है और अभी बजे है रात के आठ और हमने लगभग सुबह ग्यारह बजे गाड़ी लगाया था। पहले हमने कोल्ड रूम और फिर जो किचन था और एक जगह से हमें तिजोरी लोड करना, टोटली माल हमने कम्प्लीटली बत्तीस फुट गाड़ी में लोड किया। और मैं एक बात बताऊँ आपको, ये माल था लगभग पैंतीस या छत्तीस फुट का माल था, लेकिन हमने बत्तीस फुट में लोड किया। लगभग पूरा दिन चला गया पूरी गाड़ी लोड करने में, लेकिन माल एक भी नहीं पड़ा रहा। टोटली माल हमने कम्प्लीटली अच्छी तरीके से लोड कर दिया, ठीक है। और ये गाड़ी अब सुबह निकलेगी अमृतसर के लिए, जो हमारे सब्सक्राइबर थे उनके गांव के लिए। जी चलिए दोस्तों, तो आप भी अगर अलंग आना चाहते हो और कोई भी चीज़ अलंग से खरीदना चाहते हो या अलंग विजिट करना चाहते हो तो आप हमें बिजनेस टाइम में कॉल कभी भी कर सकते हो। चलिए दोस्तों, तो मिलते हैं कुछ ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।